HELLO STUDENTS, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने channel bihar board online classes पर। सो फ्रेंड्स, CLASS-12TH PHYSICS के इंपॉर्टेंट पार्ट 20 शॉर्ट क्वेश्चंस के सीरीज में इस वीडियो में हम पार्ट नंबर 3 को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन आपके 2020 के बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप अपना नोटबुक निकालिए और ये सभी क्वेश्चन को नोट करते चलिए, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। फ्रेंड्स, यदि आप भी क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो जो 2020 के बोर्ड एग्जाम में शामिल होने वाले हो, तो आज और अभी से ही आप इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि आज से आपके एग्जाम का मात्र 4 महीना से भी कम का वक्त बचा है। इस बचे हुए वक्त में हम आपको क्लास ट्वेल्थ के physics, chemistry, biology, English 100 marks, English 50 marks और हिंदी 50 मार्क्स के मो-, के मोस्ट भी भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम आपके लिए प्रोवाइड कराएंगे। यदि आप भी 2020 के बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपेयर होना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 16 तक को हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम उस वीडियो का लिंक डाल देंगे, तो आप वहां से जाकर उस वीडियो को ज़रूर देख लें। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 पाते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, विद्युत विभव क्या है, इसका एसआई मात्रक को लिखे। लिखेंगे विद्युत विभव को लिखकर इसको अंडरलाइन कर देंगे। एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव कहलाता है। विद्युत विभव को V द्वारा सूचित किया जाता है। V, V is equal to हो जाएगा W अपॉन क्यू नॉट। इसका एसआई मात्रक को लिखें, लिखेंगे इसका एसआई मात्रक वोल्ट, जूल बाय कूलम या वोल्ट बाय कूलम होता है। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 आपके लिए बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है और यह क्वेश्चन 2014 के बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन है, दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है क्यों? इसका आंसर लिखेंगे, यदि दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेगी तो प्रतिच्छेदन बिंदु पर विभव के दो मान हो जाएंगे, जो कि संभव नहीं है। यही कारण है कि दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है। मान लीजिए कोई एक समविभव पृष्ठ है और ये भी कोई एक समविभव पृष्ठ है, यह एक दूसरे को प्रतिच्छेद करी तो प्रतिच्छेदन बिंदु इस बिंदु पर विभव के दो मान हो जाएंगे, जो कि संभव नहीं है, क्योंकि समविभव पृष्ठ का एक प्रॉपर्टीज होता है कि प्रत्येक समविभव पृष्ठ पर विभव के केवल एक ही मान हो सकते हैं, दूसरा कोई मान नहीं हो सकता। क्वेश्चन नंबर 19, संधारित्र एवं धारिता को परिभाषित करें। संधारित्र वैसी व्यवस्था जिसमें चालक के आकार को बढ़ाए बिना अधिक से अधिक आवेश संचित किया जा सके संधारित्र कहलाता है। धारिता किसी संधारित्र के आवेश क्यू एवं प्लेटों के बीच के विभवांतर वी के अनुपात को धारिता कहते हैं। धारिता को सी द्वारा सूचित किया जाता है, तो सी इक्वल टू हो जाएगा Q upon V. Question number बीस। क्वेश्चन नंबर बीस आपके 2020 के बोर्ड एग्जाम में आने की पूरी की पूरी संभावना है, क्योंकि यह क्वेश्चन 2010 एवं 2016 के बोर्ड एग्जाम में दो बार पूछा जा चुका है। क्वेश्चन है, पराविद्युत शक्ति एवं अपेक्षित पराविद्युतांक को परिभाषित करें। लिखेंगे पराविद्युत शक्ति, इसको लिखकर इसको अंडरलाइन कर देंगे, इसके नीचे से इसका परिभाषा लिखेंगे। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का वह अधिकतम मान जिस पर पराविद्युत माध्यम आरोपित करने से विद्युत भंजन नीचे की ओर होता है, पराविद्युत शक्ति कहलाता है। मान लीजिए कि मान लीजिए कि ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का वह अधिकतम मान है जिस पर हम पराविद्युत माध्यम आरोपित किए तो विद्युत भंजन नीचे की ओर होता है, तो यही विद्युत तो यही पराविद्युत शक्ति है। अपेक्षित पराविद्युतांक, किसी माध्यम में पराविद्युतांक एप्साइन एवं निर्वात में पराविद्युतांक एप्साइन नोट के अनुपात को पराविद्युतांक कहते हैं। अपेक्षित पराविद्युतांक को एप्साइन आर द्वारा सूचित किया जाता है, तो एप्साइन आर इक्वल टू हो जाएगा epsilon upon epsilon naught. Question number इक्कीस, किसी समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, किसी समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता किन किन कारकों पर निर्भर करती है? यह क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लिखेंगे, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करती है। पहला पॉइंट लिखेंगे, धारिता सी प्लेट के क्षेत्रफल ए के समानुपाती होता है। धारिता सी प्लेट के क्षेत्रफल ए के समानुपाती होता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है यदि हम धारिता को बढ़ाएंगे, धारिता सी को बढ़ाएंगे तो प्लेट का क्षेत्रफल ए भी बढ़ेगा। यदि धारिता सी को हम घटाएंगे तो प्लेट का क्षेत्रफल ए भी घटेगा। दूसरा पॉइंट लिखेंगे, धारिता सी प्लेट की दूरी डी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। व्युत्क्रमानुपाती होता है मतलब उल्टा होता है। यदि हम धारिता को बढ़ाएंगे तो प्लेट के बीच की दूरी घटेगा, यदि धारिता को हम घटाएंगे तो प्लेट के बीच की दूरी बढ़ेगी। तीसरा पॉइंट लिखेंगे, धारिता प्लेट की प्रकृति पर निर्भर करती है। क्वेश्चन नंबर बाईस, संधारित्र का सम्मोहन क्या है या कितने प्रकार के होते हैं? लिखेंगे, दो या दो से अधिक संधारित्र को जोड़ने की प्रक्रिया संधारित्र का सम्मोहन कहलाती है। संधारित्र का सम्मोहन दो प्रकार के होते हैं, पहला श्रेणी क्रम सम्मोहन, दूसरा समांतर क्रम सम्मोहन। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें।